बिजनोर के चांदपूर छेत्र में जंगल में चोरी चिपे सरकारी लखणी को गाड़ी में लाद कर ले जा रहे माफियाओं को वनविभाग की टीम ने घेराबंदी कर पकड़ लिया हाला कि अपने आपको फस्ता देख लखणी माफियों ने वनविभाग की टीम पर फाइरिंग कर दी जिसमें अपने बचाव में वनविभाग की टीम ने भी फाइरिंग कर दी इस दोरान पुलीस ने एक लखणी माफियों को मोके से दबोच लिया दरसल सुबा के चार बजे चांदपुर वन रेंजर विकास कुमार अपनी टीम के साथ गस्पर थे इसी दोरान उन्हें एक संदिक वाहन आता दिखा तो वन विभाग के करमचारियों ने लकड़ी से लदे वाहन को रोकने का प्रियास किया लेकिन सामने से अचानक फायरिंग के आवास सुनाई दी अचानक वोई फाइरिंग में वनकर्मियों के हाथ पाव फूल गए जिसके बाद वनकर्मियों ने भी अपनी और से जवाब में फाइरिंग कर दी दोनों और से चले फाइरिंग के बाद आखिर कार वनविभाग की टीम ने मोके से एक लकड़ी माफ्या को गिरफतार कर लिया वहन में लदी लकड़ियों को वनकर्मियों ने अपने कबजे में ले लिया और गिरफतार हुए आरोपी को जेल भेज दिया इडर तक जवाबी फाइरिंग हमारे द्वार अभी गया गया है जो है एक आद्मे को पकड़ा है अव्युक्त को और जब बाड़ी को चेक किया तो उसमें उकलिप्तस के सरकारी लकड़िया भरी होई थी जिसको परामत गरके लकड़ी और अभिकत को अव्युक्त को अरे लिए हैं और जो अव्युक्त है उसको जेल बेजने की काड़ी की जा रही है जो फरार हैं उनके जुरूपी काड़ी जा रही है वैसे लगब कितने लोग तेसारी से नहीं है अंदाल हो अभी तो पकड़ा गया उसके द्वारा स्टीन मोगों को बताया जा रहा है लेकिन हम कोई गया कर रहे हैं सकता ज्यादा हुआ कि आज अजब फायरिंग में कोई गया बगदर तो नहीं हो ने इस मां कोई नहीं हूआ है जो है किवल जफोपीर वाल्व कोई किसी तरह को लुक्सान हाने